आज घर में ही बनाते हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल की नान, वो भी बिना ओवन, बिना tandoor और बिना यीस्ट के ही। बिल्कुल सॉफ्ट और बटर के स्वाद वाले ये नान खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए वीडियो देखते हैं और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दें।
Hello and welcome to Manisha's food studio. आज की मेरी ये डिश, ऐसा हम मानते हैं कि ये बिल्कुल रेस्टोरेंट में ही मिलने वाली डिश है, लेकिन नहीं, आज मैं बनाने वाली हूँ घर पर बिल्कुल फ्रेशली बेक्ड हमारा नान, और वो बिल्कुल आसानी से। तो चलिए वीडियो देखते हैं और बनाते हैं नान।
तो चलिए शुरुआत करते हैं नान बनाने की। नान बनाने के लिए हमें लेना है मैदा। ये देखिए, ये मैंने दो कप मैदा लिया है। ये पहला कप और ये इसके बाद है दूसरा कप। और आज मैं नान बिना ईस्ट के बनाऊंगी। सबसे पहले मैंने डाल दी इसमें नमक स्वाद के अनुसार और उसके बाद है ये बेकिंग पाउडर। ये देखिए, ये दो छोटी चम्मच मैंने बेकिंग पाउडर डाल दी इसमें और उसके बाद इसे फुलाने के लिए मैं डाल रही हूँ दही। ये दो और ये गया तीन, तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें डाल दी है दही और इसमें दो बड़े चम्मच मैं डाल दूंगी रिफाइंड ऑयल। कोई भी तेल आप ले सकती हैं। उसके बाद हमें अच्छी तरह से इसे हाथों से गूंदना है। देखिए इस तरह से मैंने अभी तक इसमें पानी नहीं डाला। अगर आपका दही से ही गुद जाए तो आप पानी ना डालें, लेकिन दही से अगर आटा ना गुदे, ना नीड हो तो आप इसमें पानी डाल सकती हैं। मैंने देखिए पानी को बगल में रखा है कि अगर मेरा लगेगा तो मैं डालूँगी, लेकिन हमारा नहीं लगा। और आज मैं गार्लिक नान बना रही हूँ तो मैंने इसमें कद्दूकस किया हुआ, ये देखिए ये ग्रेटेड इस तरह से गार्लिक को अच्छी तरह से मिला दे रही हूँ। और आटा कैसा रखना है नान का, वो रोटी के आटे से एक स्टेप नीचे यानी उससे थोड़ा सा ढीला रखना है। तो देखिए आटा मैंने अच्छी तरह से लगा दिया है बिल्कुल। और इसे अब ढक कर हमें इस तरह से ढक कर इसे आधे घंटे कम से कम रेस्ट करने हैं। अब देखिए अब देखिए आधे घंटे के बाद आटा हमारा फूल कर अच्छी तरह से तैयार है। हमने बेकिंग पाउडर डाला इसलिए आटा अच्छी तरह से फूल गया है। अब मैं देखिए आटा तोड़कर दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छे फ्लेकी आटा तैयार हुआ है हमारा। बिल्कुल नान बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप एक बार सोच लें कि नान बनाना है तो बहुत ही आसानी से आप घर पर ही नान बना सकती हैं। इसे हमें इस तरह से गोल शेप देना है। मैंने इसमें तेल डाली हुई है तो आपको सूखा मैदा डालने की ज़रूरत नहीं, लेकिन आपको लगे तो आप डाल सकती हैं। इसके बाद देखिए इस तरह से आप गोल भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन एक हमारा जो ट्रेडिशन बना हुआ है कि नान ओवल ही होता है, तो मैंने इसे ओवल शेप दिया है। देखिए जो देखने में अच्छे भी लगते हैं और जो रेस्टोरेंट वाला जो क्राइटेरिया होता है ना उसे फुलफ़िल करते हैं। अब देखिए गार्लिक नान है तो मैंने आधा देखिए आटे में डाल दिया था और आधा ये जो है ये मैंने अभी इसमें फैला दिया ऊपर से। और थोड़ी सी डाल दूँगी मैं धनिया, ये हरी धनिया की पत्तियाँ कटी हुई हैं। और इसके बाद मैं ये डाल दूँगी काला ज़ीरा। मैंने डाल दिया है काला ज़ीरा। और इसको काला ज़ीरा डालने के बाद अच्छी तरह से इस तरह से बेलन घुमा दें ताकि ये बिल्कुल अंदर रहे, निकले ना। तो चलिए दूसरी तरफ मैं आपको अपना तवा दिखा दूं जिसमें आज हमें नान बनाना है, क्योंकि मैंने बताया था आज हम नान रोटी के तवे में ही बना रहे हैं। ये देखिए, ये मेरा पाँच से छः साल पुराना तवा है जिसे मैंने अच्छी तरह से, मैं हमेशा इसे साफ़ रखती हूँ। उसके लिए छोटी सी किचन टिप है कि ये जो देखिए, ये जो मेटल साफ़ करने के लिए जो सैंड पेपर आती है ना, उसे ले लें और उसके छोटे-छोटे इस तरह से स्ट्रिप काट के आप रख लें और, और तवे पर लिक्विड डिटर्जेंट डाल के इसके साथ ही उसे अच्छी तरह से रगड़ कर साफ़ कर लें। तो चलिए हम अपने तवे को गर्म होने के लिए चढ़ा देते हैं जिस पर हम अपना नान बनाएंगे। तो देखिए तवा मैंने गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अब देखिए दूसरी तरफ हमें नान को क्या करना है, नान को इस तरह से हाथों पर पलट लें और पीछे की तरफ जेनरसली अच्छी तरह से बिल्कुल पानी लगा दें। ये देखिए पानी का काम क्या है, इसे तवे पर चिपकाना है। किस तरह से, चलिए दिखाती हूँ। पानी अच्छी तरह से लगाए, थोड़ा जेनरसली ही लगाना है इसे। और जो पानी का साइड है ना, उसे तवे पर इस तरह से गरम तवे पर रख दें। तवा अच्छी तरह से गरम होना चाहिए। ये देखिए तवे को डालते ही आप देखेंगे इस तरह से उसमें ब्लिस्टर्स आने लगे हैं, यानी वो फूलने, ये देखिए मैं दिखा रही हूँ, बिल्कुल फूलने लगा है हमारा नान। और यही इसकी खासियत है, यही इसकी पहचान है। और जब थोड़े से ये सिक जाएं तो इस तरह से देखिए, थोड़े से सिक जाएं तो तवे को इस तरह से उल्टा कर दें। बिल्कुल ये जो है ना, ये जो तरीका है, इसमें जो तंदूरी इफ़ेक्ट आती है, tandoor में आपने देखा होगा कि बिल्कुल बीच में आग जलती रहती है और इसके दीवारों पर नान या तंदूरी रोटी चिपका देते हैं और बीच से अच्छी तरह से उसमें से फायर निकलती रहती है और उससे हमारी नान पक जाती है। बिल्कुल यही तरीका हम अपनाएंगे, इससे बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट आएगा, बहुत ही अच्छा स्मोकी इफ़ेक्ट भी आ जाएगा और नान बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी खाने में और सॉफ्ट तो बनी ही है बहुत। मैं दिखाऊंगी आपको बिल्कुल। ये देखिए अच्छी तरह से चारों तरफ तवे को घुमा घुमा कर सेक लें। ये देखिए जिस तरफ भी आपको लगे उस तरफ अच्छी तरह से इसे सेक लें। ये देखिए बिल्कुल हमारी नान है तैयार। ये देखिए कलर देखिए आप, टेक्सचर देखिए, बिल्कुल लग रही है ना रेस्टोरेंट वाली नान। बस उसके बाद ये बटर उसमें अच्छी तरह से लगा दें, उसमें कंजूसी ना करें। ये देखिए हमारा butter garlic naan है तैयार। तो चलिए इसे फटाफट से सर्व करते हैं। ये देखिए ये मैं पीछे भी दिखा दूँ, बिल्कुल स्मोकी इफेक्ट आया है, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाली नान की तरह दिख रहा है। वाह, बहुत ही शानदार। अब मैं आपको दूसरा भी दिखा दूं कि किस तरह डालते ही देखिए इस तरह से फूलने लगते हैं। और ये मैं आपको क्यों दिखा रही हूँ कि अगर आप नॉन स्टिक के तवे में बना रही हैं तो इसको इस तरह से डायरेक्ट फायर के ऊपर भी आप सेक सकती हैं। तो ये देखिए मैं डायरेक्ट फायर के ऊपर भी दिखा रही हूँ। अगर लोहे के तवे में ना बनाएं तो उसमें वो चिपकती नहीं और उसके बाद फिर उसमें वो इफ़ेक्ट नहीं आता। तो आप इस तरह से थोड़ी देर सेकने के बाद इसे डायरेक्ट इस तरह से फ्लेम में भी सेक सकते हैं। ये देखिए ये मैंने दूसरा फ्लेम में सेक कर तैयार कर लिया है नान को। ये देखिए बहुत ही अच्छी नान बनी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग। ये देखिए ये भी देखने से बिल्कुल कम नहीं है।
और बस इसके बाद बहुत सारा बटर और butter garlic naan है बिल्कुल तैयार। तो चलिए अब दोनों नान को मैं दिखा दूँ मोड़ तोड़ कर। यस, ये देखिए दोनों तरफ से दिखाया मैंने। ये देखिए बहुत ही अच्छी नान बनी है दोनों तरफ। कलर तो फैंटास्टिक, बहुत ही शानदार कलर है। ये देखिए मैंने दिखाया आपको। चलिए अब फटाफट से इसकी सर्विंग हो जाए। बस ये देखिए ये ये नान अगर मिल जाए ना, और साथ में ये नान ना हमेशा थोड़ी हैवी ग्रेवी वाली जो सब्जियां होती है ना, जैसे butter paneer masala हो गया, ये सारी सब्जियां हो गई, उसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो बस ये देखिए मैंने सॉफ्ट सा नान, चलिए इसकी बाइट लेते हैं। ये ये देखिए, ये देखिए कितनी सॉफ्ट, मैंने कितनी बार इसके तोड़ा मोड़ा देखिए इस तरह से, देखिए कितनी आसानी से टूट गई ना। ये देखो, ये देखो, ये देखो, बहुत ही शानदार। बस इसके बाद हमें इस तरह से एक बाइट लेना है। और ये नान हमेशा हेवी ग्रेवी वाली सब्जियों के साथ बहुत ही अच्छी जाती है। और ये जो butter paneer masala की सब्ज़ी आप देख रहे हैं, इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है, आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो चलिए आप भी बनाइए अपने परिवार और दोस्तों के साथ, एंजॉय कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसी बनी है। Bye bye.